सभी को जय जिनेंद्र।
जय जिनेंद्र।
आज हमारे इस कार्यक्रम में जिसका नाम है विषयुग में आरोग्य, इस कार्यक्रम में आज हम आपसे मिलाने जा रहे हैं एक महान वैज्ञानिक, भारत के महान वैज्ञानिक मिस्टर आर एन वर्मा जी। आपके बारे में मैं जो बताना चाहता हूं वो एक अद्भुत है। भारत का पहला एटम बम 1974 में बना। आपको जानकारी होगी, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र मुंबई, जहां पे एटॉमिक रिसर्च होती है, पहले एटम बम की टीम के ये सदस्य रहे हैं रिसर्च की, ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। उसके बाद वर्मा जी ने 10 वर्ष कैंसर पर रिसर्च की। इसके बाद आदरणीय वर्मा जी ने 4 साल Heart Blocking स्टेंटिंग पर रिसर्च की। इतनी रिसर्च, और जो मेन बात मैं आपको बताने जा रहा हूं, खराब से खराब घुटने, आज हर व्यक्ति घुटने के दर्द से परेशान है। खराब से खराब घुटने का निराकरण, दर्द का निराकरण, उसको बनाने का समाधान आपने पेटेंट किया, जो कि वर्ल्ड फेमस है, वर्ल्ड पेटेंट के नाम से प्रसिद्ध है। ऐसे महान व्यक्ति हमारे स्टूडियो में आज scientist r n वर्मा जी हमारे मौजूद हैं और साथ में हमारे बीच में मौजूद हैं डॉक्टर संजीव मिश्रा जी, जो कंप्यूटर इंजीनियर भी हैं और वर्मा जी के साथ पिछले 8 वर्षों से स्वास्थ्य संबंधी चर्चाओं पर रिसर्च करते आ रहे हैं और लोगों को अपनी सेवा दे रहे हैं। इस कार्यक्रम में हम आपको जो बड़ी से बड़ी बीमारी है उसके बारे में बताएंगे, उसके बारे में बात करेंगे, उसके बारे में निराकरण कैसे होता है उसके बारे में भी बताएंगे। आज हर व्यक्ति बीमारियों से जूझ रहा है, डे बाय डे, दिन प्रतिदिन बीमारियां बढ़ती जा रही हैं। तो मैं आदरणीय वर्मा जी से ये पूछना चाहता हूं कि वर्मा जी, हमारे देश में बीमारियों की संख्या क्यों बढ़ रही है?
भारत की बढ़ती आबादी, इसे ध्यान में रखते हुए कुछ उपाय लागू किए गए, जिनमें पहला उपाय था कि भाई बढ़ती आबादी को भोजन, अनाज, दाल, फल, सब्जी देना पड़ेगा। उन अनाज, दाल, फल, सब्जियों के उत्पादन को बढ़ाने के लिए खेतों में पहली बार कृत्रिम खाद, इंसेक्टिसाइड, जंतुनाशक, कीटनाशक आदि का उपयोग किया गया। कालांतर में यह पाया गया कि इसका प्रभाव मनुष्य शरीर पर भी पड़ता है।
दूसरा, दूध के नाम पर, क्योंकि बढ़ती आबादी को के लिए दूध की आपूर्ति भी करनी पड़ेगी, तो दूध की आपूर्ति पूरी करने के लिए देशी गाय जो चार लीटर दूध दिया करती थी, उसकी जगह उसे क्रॉस फीड माने उसका संकरण करके सत्तर अस्सी लीटर तक लाया गया। संकरित गाय का जो दूध है, ये पाया गया कि वो भी स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, वो दूसरा कारण बना। तीसरा, खेतों से कच्चे अनाज, सब्जियां, फल आदि तोड़े जाते हैं, उन्हें केमिकल के द्वारा पकाया जाता है। केमिकल द्वारा पकाने पर केमिकल का कुछ अंश सब्जी और फल में रह जाता है, वो तीसरा कारण बना। चौथा, दूध को निकालने के लिए आजकल इंजेक्शन दिया जाता है पशुओं को, जिनमें गाय भैंस इत्यादि सब कुछ हैं। उस इंजेक्शन का नाम जनरली जो यूज़ होता है ऑक्सीटोसिन है, उसका भी बहुत प्रभाव शरीर पर, शरीर के आरोग्य पर पड़ता है। और इसके अलावा आजकल चलन बढ़ता जा रहा है, घर में भोजन कम करते हैं, होटल में बाहर ज़्यादा भोजन करते हैं। होटल के भोजन को रुचिकर बनाने के लिए उनमें तीन चार चीज़ें डाली जाती। सबसे पहला होता है वो आकर्षक दिखे, इसलिए रंग, उसमें रुचि हो, इसलिए केमिकल्स, उस वो ख़राब ना हो जल्दी, उसके लिए डाले जाते हैं प्रिजर्वेटिव्स, और इसके अलावा भी कुछ केमिकल्स लगते हैं। ये सब कारण बने हैं कि बीमारियां भारत में बढ़ती ही जा रही हैं।
वर्मा जी, जैसे आपने बताया कि भारत में बीमारियाँ बढ़ती जा रही हैं, तो ज़्यादातर कौन कौन सी मेन बीमारियाँ जल्दी होती हैं, देखी जाती हैं?
विपिन जी, बीमारियां तो दो ही हैं। वैसे आप हर बीमारी को अलग नाम देके उसकी क्लासिफिकेशन बढ़ा सकते। पहली बीमारियां वो जिनकी उत्पत्ति किसी जीवाणु, कीटाणु, वायरस, फंगस, बैक्टीरिया आदि से होता है। उदाहरण के तौर पे टाइफाइड है, डिसेंट्री है, कॉलरा है। और ये बीमारियां मेजर नहीं मानी जाती क्योंकि इन सब बीमारियों के जीवाणुओं को मारने के लिए बहुत अच्छे इनसे ये एंटीबायोटिक्स उपलब्ध हैं। बीमारी आई, चेक किया, एंटीबायोटिक्स दे दिया और ठीक हो गया। भारत इन बीमारियों से नहीं जूझ रहा है क्योंकि ये बीमारियां शायद ही हर किसी के जीवन में आती हों, बहुतों के जीवन में तो आती भी नहीं, इसी तरह जीवन काल निकल जाता है। भारत जिस बीमारी से त्रस्त है वो बीमारियों की खास बात यह है कि ये किसी भी जीवाणु कीटाणु से उत्पन्न नहीं होती। उदाहरण के तौर पे कैंसर, डायबिटीज़, हार्ट के प्रॉब्लम्स, पुरुषों के प्रॉब्लम, स्त्रियों के problems, migraine, piles, prostate, fistula आदि आदि। इन बीमारियों की खास बात यह है कि इन बीमारियों के कारण का पता आज तक आधुनिक से आधुनिक चिकित्सा जगत को पता नहीं चल पाया।
अच्छा, ऐसा है, लेकिन डॉक्टर जो आजकल बीमारियां फैल रही हैं वो तो कह देते हैं मिनट से पहले कैंसर है, ये है, वो सब चीज़ें, तो क्या उसकी पकड़ नहीं हो पाती है आपकी नज़र में?
कैंसर तक की पकड़ स्टेज थ्री तक नहीं हो सकती, क्योंकि कैंसर स्टेज टू तक तो सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार के रूप में ही उसी तक सीमित रहता है।
उसी तक सीमित रहता है।
थर्ड स्टेज में आते आते कुछ ऐसे लक्षण मिलते हैं कि जो आम सर्दी, खांसी, बुखार के उपायों से ठीक नहीं होते। तब शक पैदा होता है कि ये इतनी बढ़िया खांसी, सर्दी, जुकाम, बुखार के एंटीबायोटिक्स और सब दवाएं दी जा रही, फिर भी ठीक नहीं होता तो कारण क्या होगा? तब समझ आता है टेस्ट लेने के बाद कि ये स्टेज थ्री कैंसर है और स्टेज थ्री कैंसर बायोप्सी द्वारा कंफर्म किया जाता है।
कि ये वाली बीमारी है।
बायोप्सी करते करते स्टेज फोर की अवस्था आ जाती है।
अच्छा, जैसे अभी कभी हम देखते हैं कि व्यक्ति बीमार हुआ और वो आजीवन दवाई खा रहा है, ऐसा क्यों कि वो लगातार दवाई उसको, medicine उसको लेनी पड़ती है लगातार? कहते हैं डॉक्टर ठीक हो गया लेकिन फिर भी आपको कंटिन्यू दवाई करनी पड़ेगी, ऐसा कारण क्या है?
अगर बीमारी का कारण पता पड़ जाए तो उसका इलाज भी परमानेंट किया जा सकता है। जैसा कि मैंने पहले बताया कि इन बीमारियों को जिससे भारत पीड़ित है, एक भी बीमारी का कारण पता नहीं। अगर आप खोजने जाएंगे तो आपको चार आंसर मिलेंगे। एक, ये बीमारी का का एग्जैक्ट कारण आज तक पता नहीं लग पाया। दूसरा, ये बीमारियां इडियोपैथिक है। तीसरा, आपका रिस्क फैक्टर है कि बीड़ी पियोगे तो चार साल में कैंसर होगा, शराब पियोगे तो आठ साल में कैंसर होगा, आदि आदि रिस्क फैक्टर्स बताए जाते, पर एग्जैक्ट कारण मालूम नहीं। आश्चर्य की बात यह है विपिन जी कि बिना कारण मालूम पड़े भी दवाइयाँ दिए जा रहे हैं, और वो दवाइयाँ केवल इसलिए होती कि आप जब जाके शिकायत करते हो कि भाई मुझे ये ये पीड़ा है, उस पीड़ा को दबाने की दवाई दी जाती है।
दिए जा रहे हैं।
ठीक करने का तो मालूम ही नहीं, ठीक तो तब करोगे जब दुश्मन का पता हो। और इस वजह से आप हर रोज़ उस पीड़ा को, चाहे वो ब्लड प्रेशर हो, शुगर हो, कोई सी भी बीमारी हो, हर रोज़ दवा लेकर के आप उसे रेंज में रख देते हो दबा के, और चिता पे लेटने वाले दिन तक आपको खाना पड़ता है।
अच्छा, जैसे कि एक ही रोगी में एक के बाद एक बीमारियां, एक से अधिक बीमारियां हो जाती हैं, क्यों, कारण क्या है?
विपिन जी, अगर आप खोजें तो आप ये पाओगे कि ऐसी एक भी दवा नहीं है जिसका दुष्प्रभाव माने साइड इफ़ेक्ट नहीं है। मैंने ऐसे ऐसे केसेस हैंडल किए जिनको 27 दवाइयाँ दी जाती थी। उन 27 दवाओं में हर एक का मैंने खोज निकाला कि साइड इफ़ेक्ट क्या है, तो देखा आश्चर्यचकित हो गया कि सबके साइड इफ़ेक्ट्स है और आश्चर्य की बात यह है कि एक बीमारी ठीक करने के लिए जो इस्तेमाल होता है दवाई का, वो दूसरी बीमारी पैदा करती, दूसरी के लिए अब दो बीमारियों को आपको दवा देनी, तीसरी पैदा होती, तीन को देनी, चौथा पै, चौथी पैदा होती। तो ये एक चक्रव्यूह है, विशियस साइकिल। इस साइकिल को जब भी ब्रेक मिलेगा जब चिकित्सा पद्धति बदली जाए।
जैसे आपने कहा कि चिकित्सा पद्धति बदली जाए, प्रचलित चिकित्सा पद्धतियों में किस हद तक हमारे रोग को, आरोग्य को ठीक करने में सहायक है?
विपिन जी, इसका सवाल तो, इसका उत्तर तो आप भी जानते हैं कि आज भारत में नहीं, वर्ल्ड में बहुत super duper multi speciality hospitals खुल चुके हैं। सुपर डुपर स्पेशलिटी क्वालिफिकेशन के डॉक्टर्स तैयार किए जाते हैं। डायग्नोसिस में कमाल की चीज़ें हो गई, जो आपके टू डी इकोकार्डियोग्राम, एम आर आई, सब स्कैन्स फैंस, उसमें भी एडवांसमेंट हो चुकी है और दवाइयाँ एक से एक रिसर्च करके बनाई जा रही हैं। आश्चर्य की बात है, फिर भी भारत के ही नहीं विश्व के रोगियों की संख्या में कोई कमी नहीं।
जैसे कि आपने बताया कि रोगियों की संख्या कमी नहीं, ऐसा क्यों मतलब बढ़ते जा रहे हैं डे बाय डे, क्या ये कम होंगे या नहीं होंगे?
ये तो निश्चित है कि ऐसे अवस्था में भी, ऐसे विश्व वातावरण में भी आप निरोगी रह सकते हैं। बीमारियां ठीक करना तो बहुत बड़ी छोटी बात है, निरोगी रह सकते हैं। और
इसमें मतलब निरोगी रहने में आपका मतलब ये है कि हमें अपने किन चीज़ों का ध्यान करना है, किन चीज़ों का नहीं करना है, अपने दिनचर्या में क्या फॉलो करना है, वही आप कहना चाहते हैं।
हाँ, देखिए, बेसिक तो ये है कि हमारा शरीर केवल दो वस्तु से बना है, अन्न और पानी। और अगर शरीर खराब है तो या तो आप अन्न को दोषी ठहराओ और या पानी को दोषी ठहराओ, और ये दोनों अगर कहीं दूषित हैं, दोषी हैं, तो फिर बीमारी तो होना ही होना है।
जैसा कि आदरणीय वर्मा जी ने बताया कि बीमारी होने के लिए या बीमारी नहीं होने के लिए या स्वस्थ होने के लिए दो चीज़ का लाइफ में बहुत महत्व है, अन्न और जल, जैसा कि आपने बताया वर्मा जी। तो अगले एपिसोड में हम पानी यानी जल की बात करेंगे कि जल के किस टाइप के जल से, किस समय पीने से या क्या होने से, दूषित जल के पीने से क्या हमारी बॉडी पर बुरा प्रभाव पड़ता है या क्या उसके लाभ हो सकते हैं, क्या हानि हो सकती है। अगला एपिसोड हमारा ज़रूर देखिए। इसके बाद हम अच्छी बड़ी-बड़ी बीमारियों की हम बात करेंगे, कैंसर, लीवर, बहुत बड़ी-बड़ी बीमारियों की हम बात करेंगे। वर्मा जी की रिसर्च के बारे में जानेंगे जो आपके जीवन में बहुत लाभकारी होगी। अ, अगला एपिसोड हमारा देखना ना भूलें, लगातार देखते रहिए। जय जिनेंद्र।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं सदालिन फैब्रिक मुंबई एवं Swarnashree gold and diamonds Vijayawada.